Good morning everyone and welcome back to my channel. और आज है सिक्सटीन ऑफ सितंबर, तो आज मेरा थर्ड डे है पीरियड्स का। और कल बहुत सारी क्लीनिंग की मैंने अपनी जो सारे अलमारियाँ थे उनके सेक्शन जितने भी थे उसमें सिर्फ एक बची है, क्योंकि वो मुझे थोड़ा सा ना वो अलमारी खुलने में ही थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, क्योंकि वहाँ पे उन्होंने अपनी साइड टेबल लगा दी थी, तो इस वजह से तो वो मैं कर लूँगी या तो आज कर दूँगी। और आज मैंने जो सोचा है वो है बच्चों के अलमारी का पूरा क्लीनिंग और एक पूरा डिज़ास्टर वाला <laughs> वीडियो होने वाला है, क्योंकि बच्चों की अलमारी का जो हाल है ना वो आप खुद देखकर डर जाओगे। मुझे खुद को ही नहीं मिलती हैं चीज़ें, ऐसी कर रखी है उन्होंने, मतलब ऐसे ठूंस रखा है अनवी ने अपना सामान। तो वो करेंगे। तो उससे पहले एक्चुअली उनका रूम ही पूरा ऐसे हो रखा है, क्योंकि सोते तो हैं नहीं बच्चे उसमें और इतना खेलते भी नहीं हैं, इतना टाइम भी नहीं मिलता बच्चों को, तो थोड़ा बहुत जितना खेलने का टाइम मिलता है वो आउटडोर खेल लेते हैं, घर पे नहीं खेलते। तो इसलिए कोई काम नहीं आता है उनके वो रूम, जस्ट बच्चों का रूम कह के बोल रखा है कि ये बच्चों का रूम है, सिर्फ उनकी अलमारी यूज़ होती है, बाकी और कुछ यूज़ नहीं होता। तो इसलिए उसमें ना जो भी हाथ में आता है वही चीज़ें रख देते हैं हम लोग। इतना गंदा कर रखा है उस रूम को, स्टोर बना रखा है पूरा। तो अभी उसका मैं सोच रही हूँ मेकओवर करने का, लेकिन आज नहीं, आज तो अलमारी ही होगी क्योंकि बहुत आधा दिन जाने वाला है उसमें। उसके बाद मैं देखती हूँ, मुझे आटा भी आ, मतलब गेहूँ भी साफ़ करने हैं, तो वो मैं शाम को कर लूँगी। और अर्नव को रात में ना बुखार हो गया था, तो इसलिए आज उसका तो स्कूल ऑफ करवा रहे हैं, अनवी का वैसे ऑफ है एग्ज़ाम्स की वजह से, तो बच्चों का भी ऑफ है, तो उनको भी पढ़ाई पे थोड़ा सा ध्यान भी देना है। अर्नव की तबीयत भी थोड़ी ठीक नहीं है, तो ये सारे चीज़ें भी साइड बाय साइड हैं। तो या मैं अभी आपको रूम एंड अलमारी दिखा देती हूँ, बातें बहुत हो गई। तो ये देखो रूम का हाल, पूरा बेड पूरा मैस फैला हुआ है। तो पहले हम बेड खाली करेंगे क्योंकि इस पर हम सारे कपड़े रखेंगे और यहीं पे बैठ के मैं पूरा जचाने वाली हूँ कपड़े, उसके बाद हम अलमारी में रखेंगे। और अलमारी की हालत मैं आपको दिखा दूँ, भगवान मतलब एकदम you know like ठूस ठूस के <laughs> भरी हुई है। तो मैं इस बार क्या करने वाली हूँ कि ये वाला जो सेक्शन है ना ये पूरा अर्नव को देने वाली हूँ और ये वाला जो सेक्शन है वो पूरा अनवी को देने वाली हूँ। और आप इसकी भी हालत देख सकते हो। तो दोनों के कपड़े ना एक्चुअली मिक्स हो जाते हैं तो ज़्यादा मैस हो जाता है, तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि दोनों को अलग अलग मैं बांट दूँ। <laughs> तो ये अनवी का होगा, ये अर्नव का होगा। तो इसके नीचे वाला जो ये ड्रॉर है ना, इनको भी, वैसे तो ये अनवी का है, ये अर्नव का है, ये वाले सेक्शन ऑलरेडी बटे हुए हैं, लेकिन इस बार क्योंकि ये अर्नव का है तो ये अर्नव का कर दूँगी और ये अनवी का कर दूँगी। तो कुछ इस तरीके से सोचा है। तो सबसे पहले तो इनको हम यहाँ पे बेड पे लाने वाले हैं तो पहले बेड क्लीन करना पड़ेगा, इस पे स्पेस रखना पड़ेगा, उसके बाद ये सारी चीज़ें यहाँ पे आएँगी, उसके बाद हम सॉर्ट आउट करेंगे कौन से निकालने हैं तो कौन से मुझे डिस्कार्ड करने हैं, कौन से रखने हैं, बच्चों के कौन से नहीं आते हैं, और यही सब चीज़ें हम कर लेते हैं पहले, और उसके बाद हम वापस अलमारी को पूरा क्लीन करेंगे और जचा देंगे। तो ये मेरा एक टास्क है आज का, लेकिन उससे पहले मुझे दो तीन ऑडियो रिकॉर्ड करने हैं, वॉइस ओवर करना है वीडियोस पे, फूड फाइट पे दो तीन दिन हो गए वीडियोस नहीं डाले हैं तो मैं पहले वो करके आती हूँ। और ये देखो मैंने जो हुक लगाए थे ना उस पर कुछ इस तरीके से मैंने टांग दिए थे मास्क एंड ऑल। तो या अभी का तो यही है कि पहले मैं अपना वॉइस ओवर कर आऊँ और उसके बाद मैं तसल्ली से बैठ के ये करूँ, क्योंकि मेरे दिमाग में फिर वही चलता रहेगा और दिन में होती नहीं है, सब जगह से आवाज़ें आने लग जाती है ना, तो फिर वॉइस ओवर हो नहीं पाता है। तो इसलिए पहले मैं दो तीन चार वीडियो हैं मेरे जिन पे मुझे काम करना है, तो वो मैं कर लेती हूँ, उसके बाद हम लगेंगे क्लीनिंग में। ओके, तो चलिए सबसे पहले तो इस अलमारी को खाली करते हैं। तो आप देख सकते हो किस तरीके से ठूंस ठूंस के भरा हुआ है सामान। कितना भी घर में स्टोरेज बना लो, कितने भी कबर्ड ले आओ, सब ऐसे ही भर जाते हैं, क्या करें। और बस इसको खाली करूँगी मैं। और अनवी जो है वो मेरे लिए ब्रेड टोस्ट बना के ला रही है, तो वो उस खुद बनाया है उसने, तो वो उसकी मेरे को बड़ी खुशी हो रही थी। तो ये देखो अनवी ने खुद बनाया है और काफ़ी क्रिस्पी क्रिस्पी बनाया था, तो बड़े ही मज़े आए खाकर। और फिर वो बोली कि मम्मा आप खा लो, इसको मैं खाली कर देती हूँ। तो फिर वो स्टार्ट हो गई खाली करना और काफ़ी हेल्प की उसने मेरी। पहले तो ब्रेड टोस्ट खिलाया, उसके बाद पूरी अलमारी उसने खाली की है <laughs> और पूरा आप सामान देख सकते हो बेड पे डालते जा रहे हैं हम लोग, क्योंकि बहुत ज़्यादा कपड़े हैं बच्चों के, बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो रही है अलमारी की, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है अभी तो क्या ही रखा है। और स्पेशली तो जब विंटर्स आएंगे तो इनको वापस फिर सेट करना पड़ेगा, और बच्चे एक्चुअली बिगाड़ ही देते हैं, चाहे कितना भी सेट कर लो आप <laughs> कितना भी जचा लो, जब उनको खुद को कपड़े निकालने होते हैं ना तो वो ऐसे फैलाते हैं जैसे तो पता ही नहीं तूफान आ गया हो, और उनको सामने पड़ी चीज़ भी नहीं दिखती। अनवी को तो स्पेशली नहीं दिखती, उसको ऐसे बोल देना उस रूम में बेटा ये रखा है, ये चीज़ लेकर आ, वो बिल्कुल उसको समझ में ही नहीं आता कि वो कहाँ पे रखा है। नीचे जो रखी होगी ना चीज़ तो भी वो आसमान में ढूंढती हुई जाएगी, कहाँ हवा में लटका हुआ है क्या <laughs> इस तरीके से ढूंढती है वो। तो फिर टोस्ट खाने के बाद मैं आ गई और अनवी की काफ़ी हेल्प की मैंने, और फिर हम दोनों माँ बेटियों ने मिलकर इस अलमारी को खाली किया, क्योंकि ये एक जन के तो बस की बात नहीं थी <laughs> बहुत इम्पॉसिबल सा वर्क था। तो बस इसको खाली करेंगे और फिर वापस सेट करेंगे।
तो गाइस आज का दिन तो ना थोड़ा सा ऐसे ही जा रहा है। अभी मैं नहा के आई हूँ और इसको बुखार हो रहा है, तो ये भी थोड़ा सा मुझे बीच बीच में बीच बीच में परेशान कर रहा है, बट बच्चों को भी देखना पड़ता है, क्या करें। तो अभी अनवी ने खाली तो सारा कर दिया और मैंने देखो आज बाल धो लिए। वैसे हम श्राद्धों में बाल नहीं धोते हैं, लेकिन क्योंकि टाइम आ गया था, पीरियड्स में धोना पड़ता है तो इसलिए धो लिया। और <laughs> नूनू क्या कर रहा है? तो यार आज बाल धो लिए मैंने। और जब तक मैं नहा के आई अनवी ने पूरी
मम्मा मुझे चक्कर आ रहा है मेरा मेरा ध्यान रखो।
ओ मोनू नहीं, पहले इसका ध्यान रखते हैं, फिर बाद में बात करती हूँ मैं आपसे, इसको सुला देती हूँ मैं, दवाई तो दे दी, अब सुला दूँ।
अभी देखो सारे खाली तो कर दी अनवी ने, पूरा नीचे तक सब खाली कर दिया, लेकिन <laughs> मैं भी आपको दिखा दूँ क्या हुआ है। टेंग टडेंग, ये सारा सामान इसमें से निकला है। मुझे लगा मैं आराम से बेड पे बैठ के फिर सेट करूँगी इनको, और क्या क्या मुझे छांटना है वो मैं करूँगी, लेकिन <laughs> मेरे लिए जगह ही देखो उतनी सी बची है। अब मैं इनको समेट के भी कहाँ रखूँगी वो मुझे नहीं समझ में आ रहा। इतना सारा सामान हो रखा है बच्चों का, तो इसमें काफ़ी कुछ तो डिस्कार्ड करने का हो रखा है, वो छांटेंगे अभी और शुरू करते हैं बस, क्योंकि अब टाइम वेस्ट करने के लिए टाइम ही नहीं है। तो अब बज गए हैं ग्यारह और जो काम वाली दीदी हैं वो भी आने वाली हैं, मतलब एक बजे आती हैं वैसे तो वो, तो मेरे पास दो घंटे हैं इस रूम को ठीक करने में। तो अब फटाफट से लगूंगी। और ये ऊपर भी क्या हो गया, किसने छेड़ दिया यहाँ पे, ये जैसे गिरने को हो रहा है, पता नहीं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले तो आ, ये अलमारी सेट करेंगे, उसके बाद रूम तो मैं शायद सोच रही हूँ पास में ही करूँ, तो अभी तो यही करते हैं।
तो चलो अभी यहाँ पे बैठ के हम लोग इस सारी चीज़ों को सॉर्ट आउट करते हैं। जो छोटे हो गए कपड़े या ख़राब हैं उनको हम छांट देते हैं। एक्चुअली अलमारी में सारी तरह के कपड़े ही घुसे हुए थे, छोटे भी हो गए हैं काफ़ी बच्चों के, और काफ़ी ऐसे कपड़े हैं जो अब वो नहीं पहनते हैं, छोटे हो गए, ख़राब हो गए, धोने से काफ़ी कपड़ों के कलर लग गया। मेरे ये बड़ी प्रॉब्लम है मेरे साथ, मैं काफ़ी कपड़ों को ऐसे ही ख़राब कर देती हूँ कलर लगा के <laughs> तो वो भी हो चुके हैं। तो मैंने सोचा कि चलो आज अच्छे से बैठ के इनको सॉर्ट आउट किया जाए। तो इधर साइड में मैं डालती जा रही हूँ, जो जो मुझे कपड़े डिस्कार्ड करने हैं वो वो मैं साइड में वो नीचे डालती जा रही हूँ, धोने के कपड़े अलग साइड में डालती जा रही हूँ, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं ना, कपड़े चेंज करेंगे ना तो जो कपड़े निकालते हैं उनको भी वापस कबर्ड में ठूंस देते हैं। ऐसे नहीं है कि उनको लॉन्ड्री बैग में डालें, इतना भी आलस आता है उनको, लॉन्ड्री बैग भी यूज़ नहीं करते, वो बस निकाले और वापस अलमारी में ठूंस दिया। ये वाले, ये वाला काम वो बहुत ज़्यादा करते हैं, स्पेशली अनवी। मतलब अनवी इतनी बड़ी हो गई लेकिन अभी भी उसको कोई समझ नहीं है इन चीज़ों की। <laughs> तो इस चीज़ का मुझे बड़ा गुस्सा भी आता है कि क्यों तुम लोग ऐसे करते हो, तुम लोगों को थोड़े ना धोना पड़ता है, धोती तो मैं हूँ, तुम लोग सीधा या तो बाथरूम में डाला करो बाल्टी में या फिर लॉन्ड्री बैग में डाला करो, लेकिन अब नहीं समझना तो नहीं समझना, करते हैं वो लोग तो क्या कर सकते हैं। <laughs> तो देखो काफ़ी कपड़े जो है वो मैं डिस्कार्ड करते जा रही हूँ और I think <laughs> आधे तो डिस्कार्ड ही हो जाएंगे इनमें से।
क्योंकि दोनों बच्चे, बच्चों के कपड़े और बच्चों की हाइट इतनी जल्दी बढ़ती है ना, वो हमको वैसे नहीं पता चलता, लेकिन कपड़ों को देखकर पता चल जाता है कि कपड़े छोटे हो रहे हैं मतलब बच्चे बड़े हो रहे हैं। <laughs> तो इसलिए काफ़ी कपड़े उनके डिस्कार्ड हो रहे हैं और धोने में भी जा रहे हैं तो आधा तो ऐसे ही निकल जाएगा। काफ़ी अभी देखो नए नए जो हैं वो अलग मैं छांटते जा रही हूँ और जो पुराने हैं डेली वाले वो अलग मैं छांटते जा रही हूँ, उनको इस तरीके से सेट कर देंगे। आप किस तरीके से जचाते हो? मैं यार बहुत वीडियोस देखती हूँ खुद भी यूट्यूब पे किस तरीके से सेट करना चाहिए बच्चों का। लेकिन क्या होता है ना, देखो हर घर में सबका कबर्ड अलग अलग तरीके से होता है। काफ़ी आजकल तो ट्रेंड में है वो ड्रॉर्स वाले, बस एक टेबल बनवा लो और उसमें खूब सारे ड्रॉर्स लगे होते हैं, तो ड्रॉर्स में ही बच्चों के कपड़े होते हैं। तो वो भी सिस्टम मुझे काफ़ी अच्छा तो लगता है, लेकिन वो मुझे एक्चुअली मैंने जब ये लाने गई थी ना उनके लिए अलमारी, तो मैंने ढूँढने की भी कोशिश की, लेकिन वैसी मुझे मिली नहीं। तो आई थिंक वो बनवानी ही पड़ती है, लेकिन आइकिया यहाँ पे तो मिल जाएगी, लेकिन हमारे इधर तो आइकिया तो है नहीं देखो। लेकिन जो आसपास जो थे ना वहाँ पे मैंने ढूंढा, मुझे नहीं मिली, तो मैंने फिर ये वाली ले ली उनके लिए कि अभी तो यही ले लेती हूँ, बाद में चैनल अच्छा चल गया, आप लोगों का थोड़ा प्रोत्साहन मिला, अच्छा अगर <laughs> हो जाएगा तो आई थिंक बाद में मैं बच्चों का कबर्ड जो है वो चेंज करूँगी। लेकिन अभी तो फ़िलहाल नहीं करने वाली हूँ, क्योंकि अभी बिल्कुल भी आप लोग साथ नहीं दे रहे हो और बिल्कुल भी चैनल मेरा चल नहीं रहा है, वीडियोस चल नहीं रहे हैं, तो इसलिए कहाँ से ही मैं इतना खर्चा कर लूँ। देखो थोड़ा सा आप लोग साथ दो, आप देखो पैसे आपके थोड़े ना कट रहे हैं <laughs> बट थोड़ा सा आप साथ दे दोगे तो मेरे तो थोड़ी सी हो जाएगी कि बच्चों के लिए एक अच्छा मैं कबर्ड लूँ जैसा मुझे चाहिए, मुझे वाइट कलर में और ड्रॉर्स वाला चाहिए जो मैं काफ़ी वीडियोज़ में देखती हूँ, तो वैसा मेरे लिए मतलब मेरे बच्चों के लिए मेरी लेने की इच्छा है, लेकिन अभी तो फ़िलहाल नहीं बनवा पा रही हूँ मैं, बट कोई नहीं, बाद में लेंगे। तो वो सब मैं अपने खुद की कमाई के पैसों से करना चाहती हूँ, इसलिए मैं थोड़ा सा ढील कर रही हूँ। अदरवाइज़ उसके पापा तो दिला ही दें अगर बोले तो, लेकिन अभी नहीं करना चाह रही हूँ मैं। <laughs> खुद की कमाई से मैं अपने वीडियोज़ के लिए करूँगी, तो इसलिए थोड़ा सा आप लोगों का साथ चाहिए। तो ये देखिए अलमारी को अच्छे से मैंने पोंछ दिया और इसमें न्यूज़पेपर भी लगा दिए, इन दो में नहीं लगाए हैं, बाकी सब में मैंने न्यूज़पेपर लगा दिए। और काफ़ी कपड़े अभी भी बचे हुए हैं, काफ़ी ऐसे हैं जो मैं हैंगर में रखती हूँ, जैसे जैकेट वैकेट हो गए और काफ़ी जो अनवी के लहंगे हैं कुछ हैं, तो ऐसी चीज़ें वो उसमें रहती है हैंगर में, तो वो सब टांग देंगे पहले तो। यहाँ पे देखो मैंने सेट कर करके रख दिए थे, तो चलो इनको टंगा देते हैं अभी। और अभी मतलब बच्चों का क्या होता है, देखो सर्दियाँ आती हैं फिर गर्मियाँ आती हैं, तो सर्दियों के कपड़े जब लेकर आओ तो गर्मियों में लंबे हो जाते हैं बच्चे, दोबारा सर्दियों में पहनाओ तो कपड़े छोटे हो जाते हैं, ये प्रॉब्लम हो जाती है। और इतने महंगे महंगे आते हैं कपड़े और उसके बाद उनको पहन भी नहीं पाए तो फिर बड़ा ही दुख होता है मुझे। तो इसलिए थोड़ा सा ऐसे सैड भी फील होता है कि यार बच्चों के लिए कपड़े लेना, मतलब एक तो इतने तो महंगे आते हैं बच्चों के कपड़े, उस उस पर भी वो छोटे हो जाते हैं, टाइम पे वो पहनते नहीं हैं। <laughs> तो ये सब बहुत मतलब होता है मुश्किल बच्चों के साथ, बट अब क्या कर सकते हैं देखो। तो ये अनवी के कपड़े मैंने ऊपर रखे, लेकिन बाद में ना उसने ये भी चेंज कर दिया और यहाँ पे देखो ये डिस्कार्ड वाले हो गए और ये इधर ऐसे और भी हो गए। अब इनको सॉर्ट आउट करेंगे और फिर इनको भी रख देंगे हम। तो चलिए फटाफट कर लेते हैं।
तो गाइज़ फाइनली मतलब इतना पसीना वसीना बहा के <laughs> फाइनली थोड़ा बहुत सेट हो गया। तो मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरीके से, जैसे मैंने आपको प्लान बताया था ना वैसा ढेला नहीं हुआ है, कुछ नहीं हुआ है वैसे, क्योंकि ये अलमारी कुछ इस तरीके से है ना कि आपको जैसा मैंने सोचा था वैसे बिल्कुल नहीं हो पाई, बट किस तरीके से मैंने सेट किया है फिर भी मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार। तो ये वाले सेक्शन में मैंने बोला था कि मैं पूरा अनवी का रखूँगी, तो इसमें मैं बता दूँ आपको हैंगर पे दोनों के कपड़े हैं। इसमें ना एक्चुअली ये एक बहुत पुराना मेरा डीआईवाई किया हुआ था, मैंने इसको सोचा भी था कि इसको रिन्यू करूँगी, कुछ नए पेपर लगाऊँगी, बट अभी लाए हुए नहीं थे तो मैंने सोचा एक बार रख देती हूँ ऐसे ही। तो इसमें मेरे सारे जितने भी अर्नव अनवी के ऐसे कपड़े जो बाहर पहन के जाते हैं वो होते हैं, टी शर्ट एंड कुछ जीन्स विन्स। ये अनवी की स्कूल ड्रेस है, ये ऐसे ही ऊपर रख दी क्योंकि ये कल ही उसको चाहिएगी। तो अनवी ने ना अपने सारे डेली के जो कपड़े हैं ना जो उसको पसंद हैं और वो पहनती है वो यहाँ पे रख लिए, ठीक है। पहले मैंने यहाँ पे वो रखे थे फ्रॉक व्रॉक सब, तो वो गुस्सा हो गई कि मम्मा ये यहाँ पे क्यों रखे हैं, ये तो मैं कम पहनती हूँ, वो रखो जो मैं डेली पहनती हूँ तो मुझे सामने मिल जाए। ये एक स्कूल ड्रेस जो उसने कल पहनी थी मैंने यहाँ पे टंगा दी तो बाहर नहीं फैली हुई लगेगी। फिर नीचे के सेक्शन में देखो यहाँ पे ये अंदर की तरफ ना उसके विंटर्स के हैं स्कूल ड्रेस, तो ये भी इसी में रखी हुई है, आगे है वो, तो वो इतना मतलब अभी चाहिए नहीं, सर्दियों में चाहिएगी तो आगे है। और इसमें सारे बच्चों के जितने भी जो छोटे वाले कपड़े हैं ना, you know like <laughs> जो भी इनर वेयर हैं वो हैं इसमें, तो वो आसानी से इसमें से ले सकते हैं। ये वाला सेक्शन देखो पूरा खाली हो गया, इसमें मैं क्या रखूँगी मुझे कुछ समझ में अभी नहीं आ रहा। जैसे जैसे कुछ नया, अभी तो एक्चुअली विंटर्स के कपड़े निकलेंगे ना तो वो भी आएंगे, उनके लिए स्पेस चाहिए होगा। नीचे वाले में ये अनवी का नए कपड़ों का है, इसमें कुछ उसके गाउन और ये सब हैं। तो उसके जितने भी मतलब जितने भी तो नहीं क्योंकि इधर भी हैं <laughs> इसमें भी उसके नए कपड़े हैं, गाउन हैं दो तो ऊपर नीचे वाले में, और बीच में एक ड्रेस है। तो ऐसे मतलब नए इनमें भी रखे हैं। यहाँ पे मैंने टंगाए नहीं क्योंकि थोड़ा सा you know धूल हो जाए, तो मैंने नए लहंगा है उसका वो सब रखा है उसमें। ये मेरे दो मेरे ही क्राफ्ट की चीज़ें हैं तो ये मैंने आगे रख दी। पीछे उनका कुछ कम चाहने वाला सामान है एक्चुअली, तो वो पीछे चला गया और ये आ, मेरे क्राफ्ट के आ गए आगे, ठीक है। तो ये स्पेस मैंने खाली छोड़ दिया है, अभी वुलन्स निकलेंगे उसके लिए। एक इसमें भी खाली छूट गया है, इसमें भी वुलन्स आएंगे। बच्चों के बहुत ज़्यादा वुलन्स हो जाते हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है।
तो ये देखो वहाँ पे भी स्पेस आ गया है, वहाँ पे भी हम कुछ रख सकते हैं, ये खाली रह गया है। ये वाला मैंने स्टेशनरी के लिए कर दिया, पहले नीचे था यहाँ पे तो बहुत बड़ा स्पेस था तो फैला हुआ रहता था, लेकिन अब मैंने ये छोटा वाला कर दिया है। तो इसमें उनकी जितनी भी स्टेशनरी का नई चीज़ें हैं ना तो वो हैं उसमें। और ये एक उनका थोड़ा बहुत वुलन ही है जो कम सर्दी में चाहिए होते हैं, तो वो कभी भी निकालने पड़ जाएँ तो मैंने यहीं पे रखे हैं, अदरवाइज़ लॉफ्ट में भी हैं काफ़ी। ये देखो अर्नव के डेली वेयर हो गए, और अन्वी के यहाँ पे ये जो कभी कभी पहनती है वो वाले हो गए, you know frock and all, ये हो गए, ये अर्नव के हो गए। तो कुछ इस तरीके से सेटअप कर दिया है मैंने। तो मेहनत तो बहुत लगी है भाई, इतना मैं <laughs> इतना करने में ही जान निकल गई, बट फिर भी काफ़ी कुछ हो गया। अब देखो यहाँ पे कितने ये सारे डिस्कार्ड किया मैंने ये, और ऐसे वाले कपड़े जो किसी के काम के नहीं हैं, तो ये इसलिए मैं इनको कट करके फेंकने वाली हूँ। <laughs> क्या करूँ, और कुछ किसी को देने लायक भी नहीं है। तो यही था अभी बच्चों की अलमारी का तो, और बाकी जैसे जो जो समझ में आएगा वैसे और आ जाएगा। और पसीने इतने आ गए हैं कि पूछो मत, हालत ख़राब एकदम, कमर टूट गई, <laughs> बीच में रेस्ट भी कर लिया। तो बस ये तो जच गई, अब थोड़ा और रेस्ट करूँगी। <laughs> एक्चुअली शाम को हमको बाहर निकलना है, तो इसलिए ये वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। आई होप आपको मेरा ये थोड़ा बहुत जितना भी मैंने सेट किया आपको पसंद आया हो। पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि ऐसे ही उट पटांग से वीडियो आपको मिलते रहे। Thank you for watching my video, bye bye.